हेलो अरिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स की यूटूब एचुकेस्टन चैनल पे आपका स्वागत है, आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, मैक जी एले सॉप्ट जी लेटिन कैपसुल्स के बारे में, तो हम सिखे की यह कैपसुल के बेजिक उसके बारे में के कौन से अलग अलग medical conditions को treat करने के लिए मैक जी एले कैपसुल्स किया जाता है, साथ ही जाने के उसके डेली डूज्स के बारे में की डालि दूज्स का राए का यह कैपसुल्स को यूज्स करने पर, साफैक्स वागणाग सवगर and founder of Pharma Rocks. Thank you for being Pharma Rocks family. Updated area of Pharma knowledge के साथ access कर सकते study material, test series, video lecture 7-7 disease and medicines rated course Pharma Rocks की आपो पर affordable price में एक साल तक तो सिखे दावायों के basic use के बारे में उनके dose, side effect, warning and contraindication एक साल तक वो भी affordable price में. तो डाउनलोड करें आप Pharma Rocks की joint rate application ने Google Play Store पे Apple iPhone, F App Store पे link आपको description box में मिल जाएगी तो आप सिखते हैं Max GLA soft gelatin capsule के बारे में तो यह ऐसे class का medication हम कहेंगे कि nutritional supplements के category में आते हैं और यह हमें ऐसे health supplements provide करता है कि जो हमारी neurons होती है, उनकी health को improve करता है, कि जो हमारी नस से कई बार कमजोर हो जाती है तो main reason ही होता है कि वो उनकी जो कमजोरी के पेछे उनकी poor health एक reason बनती है तो फिर से जब neurons हमारी healthy हो जाती है तो उनकी जो कमजोरी वगरा काम हो जाती है तो especially जो neuron related जो problems होते है उसको treat करने के लिए ये Max GLA के soft gelatin capsules use किये जाते हैं तो उसके content के बारे में हम समझे तो उसके अंदर total त्रीन ऐसे basic ingredient है कि एक है gamma linolic acid है 100 mg के अंदर methyl cobalamin है 250 mg जितना और vitamin C है उसके अंदर 100 mg जितना और side में आप जो capsules देखो तो जो black color की होते हैं तो उसके पीछे का reason है कि उसके अंदर iron oxide black जो color है वो add किया गया है तो यह हो गया उसके तीन ingredient तो यहाँ पर उसके label study कर देते हैं कि label के अंदर यहाँ पर लिखा है कि हिंदी में भी उसका नाम लिखा है कि maggla लिखा है कई बार कुछ लोग magla भी कहते हैं but company ने अल्रेड़ी उसका हिंदी नाम प्रेंट करके दिया है maggla फिर लिखे है तीन ingredient के gamma linoleic acid लिखा है macabolamin लिखा है and vitamin c के capsules लिखा है तीनों के content यहाँ पर लिखे कि एक soft gelatin capsule के अंदर 100 mg जितना gamma linoleic acid है फिर 100 mg जितना vitamin b12 है और vitamin c ब्यूस के अंदर जो है वो present है उसका जो storage है वो आपको cool place के करना है sunlight से protect करना है और dry place पे यह capsules को अच्छे से store करनी है तो उसके benefits हम देखे तो जो gamma linoleic acid उसके अंदर एड़ है तो वो diabetic neuropathy में हमें काफी help करता है कि जब neurons वगेरा कमजर हो जाती है नसे कमजर हो जाती है आपके diabetes के करन्ट तो उसके इलाज में यह medications यूज़ की जाती है कि neurons related जो pain होता है वो कम करता है gamma linoleic acid फिर जो vitamin B12 उसके अंदर एड़ है तो वो क्या करता है B12 के deficiency को पूरा करता है और साथ हो साथ neurons के healthiness के लिए भी वो जरूरी है और vitamin C की हम बात करें तो वो natural antioxidant है और यह जो neuropathy के जो sign and symptom से उनको treat करने के लिए use के जाता है देखू कि यह पर जो हमारी neurons होती है वो ऐसे healthy होती है बड़ कई बार वो जो cells होते है वो damage हो कि नीचे वाले diagram के according to unhealthy neuron cells हो जाते है और उसके करन यह neuropathy जैसे वीमारी होती है कि जिसको simply हम कहें तो नसों का कमजोर हो जाना उनका weak हो जाना और वो अच्छे से काम नहीं करती है तो इसे के इलाज में यह capsules जो ही use किया जाते है जैसे कि आप देखो तो जो pain होता है neurological disorders के अंदर कि जिसको neuropathy हम कहते है कि जो neuron related problem है आपकी weak हो गई है neuron कि जिससे नसों की कमजोरी हो जाना diabetic neuropathy की जो conditions हम कहते है या फिर कई बार सीने में भी दर्ध होता है उसके करन pain in a chest फिर tissue repair मतलब कि जो हमारी tissues वगएरा होती है उसको repair करने के लिए जब tissue जो numbness की जो continuous काई बार हमारी body के अंदर produce होती है जो कमजोर नसे होती तो उनके करन नसों की कमजोरी से एक symptom develop होता है कि जिसको हम medical terms के अंदर numbness कहते है और हिंदी में देखे तो उसको सुनने तक आ जाता है कि कुछ बाग जो वो सुनने हो जाता है numbness जैसा फिल हो करते हैं फिर tingling की जन जना होट आती है कई बार body के अंदर तो उसको भी ठीक करता है यह mag jla capsule फिर vitamin c है तो scurvy में भी यह useful साभिस होता है कि जो vitamin c की deficiency के करन होने वाफिल जो हमारी कोसी काओ की जो कसती होती है कि जिसको cell damage हम कहते है तो उसके इलाज में भी यह useful है फिर जो सूजन सबंदे बीमारिया होती है inflammatory diseases जिसकों कहते है eating मतलब कि खुझली और vitamin c की की जो कमी होती deficiency सभी को कुरा करता है यह capsule उसके side effects हम देखे तो lower back pain जैसे condition कई बार कुछ लोग feel करते है या फिर hot and red skin या फिर redness of skin की यह पर आप देखो कि यह वाली जो skin का जो बाग है वहाँ पर आपको देखने को मिल रही है redness तो यह से skin उपर redness या फिर आगे जाके वहाँ पर रैसिस जीसे डेवलोफ हुझे करकर उसको आप काफी high dose में यूज करते because उसका usually dose रहता है कि OD रहता है कि एक ही tablet जो है वाप दिन में यूज करते हैं एक ही capsule उसके यूज करते हैं फिर gastrointestine discomfort मतलब की आपके पाचन तंद्र से जोड़ी कुछ बीमारिया हो सकती है जैसे कि आपको जो है वो diarrhea जैसा feel कर सकते है आप या फिर आप को nausea vomiting जैसा हो जाए तो ऐसे कुछ problem होते है फिर सरदर्ध हो सकता है रैसिस हो सकते स्कीन के उपर और stomach upset कि जो हमने अभी बात के कि gastrointestinal track के related discomfort feel होना कि कुछ cases में दस्त हो जाते है या फिर stomach upset मतलब कि पेट में आपको uncomfortable feel होता है ये capsules के लेने के बाद warning हम देखे तो अगर आपको allergy है उसके अंदर use के किसी भी ingredient की तो ये capsule को use ना करें अगर आपको hypersensitive reactions हो जाती है किस तरह से skin के उपर rashes हो जाते है या फिर allergy reactions develop हो जाती है तो भी ये capsule use ना करें pregnancy and breastfeeding के दोरान proper precautions के साथ ही उसको use करें और जब भी ये capsules के treatment चालू है तो काफी सारा पान ही पीना चाहिए कि जब भी ये medicines की therapy आपको चालू है और जिनको liver related problem है वो लोग भी proper सावधा नहीं रखे ये capsules को लेते समय कि proper physicians के consult करने के बाद ही आप ये medications यूज करें के आपको ये सब complications से तो ऐसे सीखे दवायों के basic उसके बार में dose side effect warning and contraindications से एक साल तक सरल बासा में affordable price में फार्मारोक्स की आप उपर तो डाउनलोड कर लिजे अप्लिकेशन फार्मारोक्स की जो Android अप्लिकेशन ही आप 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 आप